Hello student, welcome to my YouTube channel DK life study में आपका स्वागत है। फ्रेंड, आज हम टेंथ क्लास का साइंस का बहुत ही महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव प्रश्न लेकर आए हैं, जो आने वाले 2022 एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो प्लीज़ फ्रेंड, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि जो भी मैं टेंथ क्लास का लेटेस्ट अपडेट वीडियो बनाऊं आप तक पहुंचता रहे और आने वाले एग्जाम में आपको सहायता मिले। तो चलिए फ्रेंड, देख सकते हैं Bihar board टेंथ क्लास विज्ञान का वस्तुनिष्ठ प्रश्न लेकर आए हैं, जो आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो प्लीज़ फ्रेंड, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि जो भी मैं टेंथ क्लास का लेटेस्ट अपडेट वीडियो बनाऊं आप तक पहुंचता रहे और आने वाले एग्जाम में आपको सहायता मिले। तो चलिए फ्रेंड, देखते हैं पहला नंबर प्रश्न कि निम्नलिखित में से कौन गैस चूने के पानी का दूधिया कर देता है। देख सकते हैं फ्रेंड कि निम्नलिखित में से कौन सा गैस चूने के पानी को दूधिया कर देता है। तो चलिए फ्रेंड, देख सकते हैं इसका ऑप्शन में दिया हुआ है friend A C L two, B S O two और सी सी ओ टू और डी ओ टू। तो इसका आंसर में हो जाएगा फ्रेंड सी, यानी सी ओ टू यानी कार्बन डाइऑक्साइड, सी ओ टू यानी कार्बन डाइऑक्साइड चूने के पानी को दूधिया कर देता है। तो चलिए फ्रेंड, देखते हैं नेक्स्ट नंबर प्रश्न। देख सकते हैं फ्रेंड, नेक्स्ट नंबर प्रश्न में है कि टाइट्रिक अम्ल निम्नलिखित में से किसमें पाया जाता है। टाइट्रिक अम्ल निम्नलिखित में से किसमें पाया जाता है? ए है टमाटर, बी है फ्रेंड संतरा और सी है सिरका और डी है इमली। तो इसका आंसर में हो जाएगा फ्रेंड डी, यानी टाइट्रिक अम्ल फ्रेंड जो इमली में पाया जाता है। तो प्लीज़ फ्रेंड, हमारे वीडियो को लाइक कर दे और हमारे चैनल dk Life study को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को दबाना ना भूले, ताकि जो भी मैं टेंथ क्लास का लेटेस्ट अपडेट वीडियो बनाऊं आप तक पहुंचता रहे और आने वाले एग्जाम में आपको सहायता मिले। तो चलिए फ्रेंड, देखते हैं नेक्स्ट नंबर प्रश्न। देख सकते हैं फ्रेंड, नेक्स्ट नंबर प्रश्न के जिप्सम का रासायनिक सूत्र है। तो जिप्सम का रासायनिक सूत्र क्या है फ्रेंड? देख सकते हैं ए में है सी ए एस ओ फोर एक बटा टू एच टू ओ और बी में है friend C S O four two H two O और देख सकते हैं सी में है friend C S O four दस एच टू ओ और डी में है फ्रेंड इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर में हो जाएगा फ्रेंड बी, यानी C S O four two H two O. देख सकते हैं जिप्सम का रासायनिक सूत्र है। तो चलिए फ्रेंड, नेक्स्ट नंबर प्रश्न में देखते हैं। देख सकते हैं फ्रेंड, नेक्स्ट नंबर प्रश्न में है कि जिंक तथा सल्फ्यूरिक अम्ल के बीच अभिक्रिया से निम्नलिखित में से कौन सी गैस निकलती है। तो जिंक तथा सल्फ्यूरिक अम्ल की अभिक्रिया से कौन सा गैस निकलती है फ्रेंड? देख सकते हैं ए में है ओ टू और बी में है सी ओ टू और सी में है एच टू और डी में है फ्रेंड एन टू। तो इसका आंसर में हो जाएगा, देख सकते हैं सी यानी एच टू यानी हाइड्रोजन गैस बाहर निकलती है। तो चलिए फ्रेंड हमारे वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को दबाना ना भूले, ताकि जो भी मैं टेंथ क्लास का लेटेस्ट अपडेट वीडियो बनाऊं आप तक पहुंचता रहे और आने वाले एग्जाम में आपको सहायता मिले। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं नेक्स्ट नंबर प्रश्न कि जब पश्चिमी की ओर प्रक्षेपित कोई धनावेश कण अल्फा कण चुंबक किसी चुंबक क्षेत्र के द्वारा उत्तर की ओर क्या करती है फ्रेंड? ए दक्षिण की ओर, बी पूर्व की ओर और सी अधोमुखी और डी में हो जाएगा ऊपरी मुखी। तो देख सकते हैं फ्रेंड इसका जो आंसर में हो जाएगा वह हो जाएगा सी यानी वह अधोमुखी उत्तर की ओर रहती है। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं नेक्स्ट नंबर प्रश्न। देख सकते हैं फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न। तो प्लीज फ्रेंड हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाना ना भूले। तो चलिए फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न कि हमारे घरों में विद्युत आपूर्ति की जाती है। देख सकते हैं फ्रेंड वह यह 2014 का क्वेश्चन है फ्रेंड। देख सकते हैं कि 2014 है, हमारे घरों में विद्युत की आपूर्ति की जाती है। ए में हो जाएगा फ्रेंड 220 वोल्ट पर दृष्टि धारा और बी में है दो बारह वोल्ट पर दृष्टि धारा होती है और सी में है फ्रेंड 220 वोल्ट परावर्तित धारा होती है और सी डी में है फ्रेंड देख सकते हैं कि 12 वोल्ट परावर्तित धारा होती है। तो इसका आंसर में हो जाएगा फ्रेंड सी यानी 220 वोल्ट परावर्तित धारा हमारे घरों में सप्लाई की जाती है, जो आपूर्ति की जाती है फ्रेंड। तो प्लीज़ फ्रेंड हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं नेक्स्ट नंबर प्रश्न। तो चलिए फ्रेंड देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर प्रश्न बहुत ही V.V. I क्वेश्चन लेकर आए हैं फ्रेंड, जो आने वाले 2022 एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। तो फटाफट हमारे वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को दबाना ना भूले, ताकि जो भी मैं टेंथ क्लास का लेटेस्ट अपडेट वीडियो बनाऊं आप तक पहुंचता रहे और आने वाले एग्जाम में आपको सहायता मिले। तो चलिए फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न कि गर्म जल प्राप्त करने के लिए हम सौर जल तापक का उपयोग किस दिन नहीं कर सकते हैं। तो गर्म जल प्राप्त करने के लिए हम लोग सौर जल तापक का उपयोग किस दिन नहीं कर सकते। तो देख सकते हैं धूप वाले दिनों या बी में है फ्रेंड बादल वाले दिनों या सी गर्म दिनों या डी में है फ्रेंड इनमें से कोई नहीं। तो देख सकते हैं इसका आंसर में हो जाएगा फ्रेंड बी, यानी हम बादलों वाले दिनों में सौर ऊर्जा का उपयोग नहीं कर सकते हैं। तो चलिए हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न कि निम्न में से कौन सा ऊर्जा स्रोत ऊर्जा का व्युत्पन्न नहीं है।
तो कौन है फ्रेंड? ए में है भूतापीय ऊर्जा, बी में है पवन ऊर्जा, सी में है नाभिकीय ऊर्जा, डी में है जैव मात्रा। तो इसका आंसर में हो जाएगा फ्रेंड, जो इसका आंसर में हो जाएगा डी, यानी जैव मात्रा है जो ऊर्जा का व्ययपत्र नहीं है। तो चलिए नेक्स्ट नंबर प्रश्न में देखते हैं। देख सकते हैं फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न में है कि अमीबा अपना भोजन कैसे पक अमीबा अपना भोजन कैसे पकड़ता है फ्रेंड? देख सकते हैं यह 2019 का ए में पूछ चुका है, क्वेश्चन बैंक 2019 का ए में, आप लोग विश्वास नहीं है तो देख सकते हैं मिलाकर यह 2019 में पूछ चुका है प्रश्न कि अमीबा अपना भोजन कैसे पकड़ता है। तो देख सकते हैं ए स्प्रंजक द्वारा, बी जीभ द्वारा, सी कुटपाद द्वारा या डी है फ्रेंड मुंह द्वारा। तो देख सकते हैं कि कैसे पकड़ता है फ्रेंड, तो सी हो जाएगा, यानी अमीबा अपना भोजन कुटपाद के द्वारा पकड़ता है। तो चलिए फ्रेंड हमारे वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को दबाना ना भूले। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं नेक्स्ट नंबर प्रश्न। देख सकते हैं फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न में कि कौन सा एंजाइम वसा पर क्रिया करता है। तो कौन सा एंजाइम है फ्रेंड जो वसा पर क्रिया करता है? तो A pepsin, B trypsin, C lipase या फिर डी में क्या होगा फ्रेंड? डी में है एमाइलेज, एमाइलेज। तो देख सकते हैं फ्रेंड इसका जो आंसर में हो जाएगा वह डी हो जाएगा, यानी एमाइलेज है जो नहीं, देख सकते हैं एमाइलेज है जो एंजाइम वसा पर क्रिया करता है, तो डी नंबर हो जाएगा। तो चलिए हमारे वीडियो को लाइक कर दे और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को दबाना ना भूले। तो चलिए फ्रेंड देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर प्रश्न कि किस प्रकार के श्वसन से अधिक ऊर्जा मुक्त होती है। तो किस प्रकार के श्वसन से अधिक ऊर्जा मुक्त होती है फ्रेंड? ए वायवीय, बी अवायवीय या सी ए और बी दोनों, या फिर डी में देख सकते हैं फ्रेंड कि इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो आंसर में हो जाएगा फ्रेंड ए, यानी वायवीय श्वसन से अधिक ऊर्जा मुक्त होती है। तो चलिए हमारे वीडियो को लाइक कर दें और हमारे चैनल dk life study को एक बार सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि जो भी मैं टेंथ क्लास का लेटेस्ट अपडेट वीडियो बनाऊं आप तक पहुंचता रहे और आने वाले एग्जाम में आपको सहायता मिले। तो चलिए फ्रेंड देख सकते हैं फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न में है मछली का श्वसन अंग है। तो मछली का श्वसन अंग है फ्रेंड, देख सकते हैं कि यह प्रश्न लगातार दो बार पूछा है, देख सकते हैं 2014 में भी और 2015 में भी। तो मछली का श्वसन अंग क्या है फ्रेंड? ए में है गिल, सॉरी फ्रेंड टेकिया, बी में है गिल, सी में है त्वचा या डी में है फेफड़ा। तो देख सकते हैं मछली का जो श्वसन अंग है फ्रेंड वह बी हो जाएगा, यानी गिल्स हो जाएगा।
तो चलिए फ्रेंड, हमारे वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल dk Life study को एक बार सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड, देखते हैं नेक्स्ट नंबर प्रश्न। देख सकते हैं फ्रेंड, नेक्स्ट नंबर प्रश्न में है कि स्टोमाटा को खुलने और बंद होने की क्रिया को कौन सा नियंत्रण करता है। यह प्रश्न फ्रेंड 2019 के सी में पूछ चुका है। देख सकते हैं स्टोमाटा खुलने और बंद होने की क्रिया को कौन सा नियंत्रण करता है, तो ये कोशिक द्वार कोशिका, बी सहचर कोशिका, सी चलनी नलिका या डी में हो फ्रेंड मूल रूप। तो देख सकते हैं जो इसका आंसर में हो जाएगा फ्रेंड, इसका आंसर में हो जाएगा बी, यानी सहचर कोशिका चलनी नली स्टोमाटा को खुलने और बंद करने की क्रिया को नियंत्रण करते हैं सहचर कोशिका। तो चलिए फ्रेंड, हमारे चैनल dk Life study को एक बार सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड, देखते हैं नेक्स्ट नंबर प्रश्न। देख सकते हैं फ्रेंड, नेक्स्ट नंबर प्रश्न में है कि निम्न में से कौन वृक्क की रचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई है। देख सकते हैं फ्रेंड, 2015 के ए में पूछ चुका है यह प्रश्न। तो फ्रेंड, हमारे चैनल dk Life study को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को दबाना ना भूले। तो चलिए फ्रेंड कि देखिए निम्न में से कौन वृक्क रच-, की रचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई है। तो ए में है फ्रेंड न्यूरॉन, बी में है नेफ्रॉन, सी में है ग्लोमेरुलस या डी में है फ्रेंड नीलय। तो देख सकते हैं इसका जो आंसर में हो जाएगा फ्रेंड बी, यानी वृक्क के रचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई को फ्रेंड नेफ्रॉन कहते हैं, आप लोग याद रखिएगा। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं नेक्स्ट नंबर प्रश्न। देख सकते हैं फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न में कि मानव की प्रमुख उत्सर्जित अंग निम्नलिखित में से कौन है। यह क्वेश्चन फ्रेंड 2016 के ए में पूछ चुका है, आप लोग देख सकते हैं क्वेश्चन बैंक से। हमने क्वेश्चन बैंक से V.V. I प्रश्न को गेसिंग कर कर हम अपने कंप्यूटर स्क्रीन से लिखकर आप लोगों के लिए लेकर आए हैं, जो आने वाले 2022 एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो फटाफट हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड, मानव की प्रमुख उत्सर्जित अंग निम्नलिखित में से कौन है? ए में है फ्रेंड वृक्क, बी में है रक्त, सी में है श्वेत, श्वेत ग्रंथि या फ्रेंड डी में है अग्नाशय। तो देख सकते हैं जो इसका आंसर में हो जाएगा वो ए हो जाएगा, यानी जो मानव के जो उत्सर्जित अंग है फ्रेंड वह वृक्क है।
तो चलिए फ्रेंड, हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड, देखते हैं नेक्स्ट नंबर प्रश्न, एस्ट्रोजन क्या है? देख सकते हैं फ्रेंड, एस्ट्रोजन क्या है? ए में है फ्रेंड नरलिंग हार्मोन, बी में है मादा लिंग हार्मोन, या सी में है पाचक रस, या डी में है फ्रेंड इनमें से सभी। तो एस्ट्रोजन है फ्रेंड जो बी हो जाएगा, यानी मादा लिंग हार्मोन है। तो चलिए फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न में देखते हैं। देख सकते हैं फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न में है कि दर्पण के सामने किसी भी दूरी पर स्थित वस्तु का प्रतिबिंब सीधा प्रतीत होता है, तो वह कौन सा दर्पण है फ्रेंड? वह कौन द, तो वह दर्पण कौन है? तो केवल समतल, यहाँ बी में है केवल अवतल, या सी में है फ्रेंड केवल उत्तल, या डी में है समतल अथवा उत्तल दोनों। तो चलिए फ्रेंड इसका जो आंसर में हो जाएगा वह हो जाएगा डी, यानी समतल और उत्तल दोनों दर्पण हैं। तो चलिए नेक्स्ट नंबर प्रश्न में देखते हैं। देख सकते हैं फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न में कि किसी कार का अग्रदीप में प्रयुक्त दर्पण निम्नलिखित में से कौन होता है? देख सकते हैं फ्रेंड यह क्वेश्चन 2015 के ए में पूछा गया है, आप लोग देख सकते हैं। अगर आपके पास क्वेश्चन है या फिर क्वेश्चन बैंक है तो वहां से आप देख सकते हैं कि यह प्रश्न 2015 के ए में पूछ चुका है। तो किसी कार का अग्रदीप में प्रयुक्त दर्पण निम्नलिखित में से कौन है? तो ए में है फ्रेंड अवतल दर्पण, बी में है उत्तल दर्पण, सी में है समतल दर्पण, या फ्रेंड डी में है समतल उत्तल दोनों। तो देख सकते हैं फ्रेंड इसका आंसर में हो जाएगा ए, यानी अग्रदीप में हो जाएगा फ्रेंड ए, यानी अवतल दर्पण। तो चलिए फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न में देखते हैं। देख सकते हैं फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न में है कि निम्नलिखित में से कौन किसका अपवर्तनांक सबसे अधिक होता है? तो निम्नलिखित में से किसका अपवर्तनांक सबसे अधिक होता है? ए में है फ्रेंड वायु, बी में है बर्फ, सी में है कांच, या डी में है फ्रेंड हीरा। तो देख सकते हैं किसका अपवर्तनांक अधिक है, तो इसका आंसर में हो जाएगा डी, यानी हीरा का अपवर्तनांक है फ्रेंड जो सबसे अधिक होता है। तो चलिए नेक्स्ट नंबर प्रश्न में देखते हैं। देख सकते हैं फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न में है कि निम्नलिखित में से किस लेंस को अभिसारी लेंस कहते हैं?
देख सकते फ्रेंड कि निम्नलिखित में से किस लेंस को अभिसारी लेंस कहते हैं फ्रेंड? तो देख सकते हैं यह प्रश्न दो बार पूछ चुका है फ्रेंड। देख सकते हैं 2014 के और 2015 के भी ए में यह प्रश्न को पूछ चुका है। तो चलिए किस लेंस को अभिसारी लेंस कहते हैं फ्रेंड? ए में है उत्तल लेंस, बी में है अवतल लेंस, सी में है उत्तल एवं अवतल दोनों को, या डी में है फ्रेंड बाईफोकल लेंस को। तो देख सकते हैं जो इसका आंसर में हो जाएगा ए, यानी उत्तल लेंस को फ्रेंड अभिसारी लेंस कहते हैं। तो चलिए हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल dk life study को एक बार सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को दबाना ना भूले। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं नेक्स्ट नंबर प्रश्न। नेक्स्ट नंबर प्रश्न में आयोडीन की कमी से कौन सा रोग होता है? देख सकते हैं फ्रेंड लगातार तीन साल पूछा गया प्रश्न है फ्रेंड, यह प्रश्न लगातार तीन साल पूछा गया। देख सकते हैं 2015, 2016 और 2019 में यह प्रश्न को बार बार पूछा जा रहा है कि आयोडीन की कमी से कौन सा रोग होता है। तो ए में हो जाएगा फ्रेंड घेघा, बी में हो जाएगा मधुमेह, सी में होगा स्कर्वी या डी में हो जाएगा फ्रेंड एड्स। तो देख सकते हैं आयोडीन की कमी से फ्रेंड ए हो जाएगा यानी घेघा रोग होता है। तो चलिए हमारे वीडियो को लाइक कर दे और हमारे चैनल dk life study को एक बार सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को दबाना ना भूले। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं नेक्स्ट नंबर प्रश्न। देख सकते हैं फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न में है कि निम्न में से कौन सी पिट्यूटरी ग्रंथि से निकलने वाला हार्मोन है? तो कौन सा पिट्यूटरी ग्रंथि से निकलने वाला हार्मोन है फ्रेंड? ए वृद्धि हार्मोन, बी थायरॉक्सिन हार्मोन या सी इंसुलिन या डी देख सकते हैं एंड्रोजन। तो इसका जो आंसर में हो जाएगा फ्रेंड ए हो जाएगा, यानी वृद्धि हार्मोन है जो पिट्यूटरी ग्रंथि से निकलने वाला हार्मोन है। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं नेक्स्ट नंबर प्रश्न। देख सकते हैं फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न में है, देख सकते हैं फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न में कि अमीबा में अलैंगिक जनन किस विधि द्वारा होता है? देख सकते हैं फ्रेंड अमीबा में अलैंगिक जनन किस विधि द्वारा होता है? तो देख सकते हैं फ्रेंड यह प्रश्न है जो 2011, 2012 और 2014, 2015 और 2018 में पूछा गया। देख सकते हैं फ्रेंड कि 11, 12 और 13 और 15 और 18 में यह प्रश्न लगातार पूछ रहा है। तो चलिए फ्रेंड आज आप लोगों के लिए हम लोग 2022 एग्जाम के लिए गेसिंग किया हुआ क्वेश्चन लेकर आए हैं जो आने वाले 2022 एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं जो इसका आंसर में हो जाएगा अमीबा में अलैंगिक जनन किस विधि के द्वारा होता है? तो इसका आंसर में हो जाएगा फ्रेंड देख सकते हैं कि ये मुकुलन, बी द्विखंडन, सी बीजाणु जनन या डी में इनमें से सभी। तो इसका जो आंसर में हो जाएगा फ्रेंड ए, यानी अमीबा में अलैंगिक जनन किस विधि के द्वारा होता है फ्रेंड? तो ए हो जाएगा, यानी मुकुलन के द्वारा होता है। तो चलिए हमारे वीडियो को लाइक करें और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं नेक्स्ट नंबर प्रश्न कि फूल का कौन सा भाग फल में बदलता है। देख सकते हैं फ्रेंड, यह 2018 में पूछा गया प्रश्न है कि फूल का कौन सा भाग फल में बदलता है। तो चलिए ए में है पुंकेसर, बी में है स्त्री केसर, सी में है अंडाशय या डी में है बीजांड। तो जो इसका आंसर में हो जाएगा फ्रेंड, इसका आंसर में हो जाएगा सी, यानी अंडाशय है जो फल में बदलता है। तो चलिए हमारे वीडियो को लाइक करें और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न कि निम्नलिखित में से कौन लेंस का आवर्धन एम होता है। तो देख सकते हैं ए में है यू बटे भी या भी यू या यू भी या फिर देख सकते हैं फ्रेंड भी बटे यू. तो देख सकते हैं फ्रेंड इसका जो आंसर में हो जाएगा डी, यानी भी बटे यू है जो लेंस का आवर्धन है। तो चलिए फ्रेंड हमारे चैनल dk life study को एक बार सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को दबाना ना भूले। तो चलिए फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न कि निम्नलिखित में से कौन सा नेत्र का रंगीन भाग होता है? कौन सा नेत्र का रंगीन भाग होता है? तो ए कॉर्निया, बी रेटिना, सी परतारिका या डी पुतली। तो यह फ्रेंड हो जाएगा जो बी हो जाएगा, यानी रेटिना है जो रंगीन भाग होता है। तो चलिए नेक्स्ट नंबर प्रश्न में देखते हैं। देख सकते हैं फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न में है कि वायुमंडल में प्रकाश के किस वर्ण का प्रकीर्णन अधिक होता है। देख सकते हैं फ्रेंड दो साल लगातार पूछा है, 18 और 19 दोनों में पूछा गया यह प्रश्न है कि वायुमंडल में प्रकाश के किस वर्ण का प्रकीर्णन अधिक होता है। तो ए में है फ्रेंड लाल, बी में है नीला, सी में है पीला या डी में है फ्रेंड नारंगी। तो देख सकते हैं जो इसका आंसर में हो जाएगा बी, यानी किस रंग का प्रकीर्णन वायुमंडल में अधिक होता है फ्रेंड, तो बी हो जाएगा, यानी नीला। तो चलिए फ्रेंड हमारे वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल dk life study को एक बार सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न कि प्रकाश की किस घटना के कारण सूर्य हमें वास्तविक सूर्योदय से लगभग दो मिनट पूर्व दिखाई देने लगता है। तो किसके कारण दिखाई देने लगता है फ्रेंड? ए परावर्तन, बी वायुमंडलीय अपवर्तन, सी प्रकीर्णन या फिर डी हो जाएगा फ्रेंड वायुमंडलीय अपवर्तन एवं प्रकीर्णन दोनों। तो इसका आंसर में हो जाएगा फ्रेंड बी, यानी वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण हमें दो मिनट पहले ही सूर्य दिखाई देने लगता है। तो चलिए फ्रेंड, हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाना ना भूले। तो चलिए फ्रेंड, नेक्स्ट नंबर प्रश्न में देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन उभयलिंगी हैं। यह प्रश्न फ्रेंड 2019 में पूछ चुका है कि निम्नलिखित में से कौन उभयलिंगी है। तो ए में हो जाएगा केंचुआ, बी में हो जाएगा मेढक, सी में हो जाएगा मछली और डी में हो जाएगा फ्रेंड कछुआ। तो देख सकते हैं इसका आंसर में हो जाएगा फ्रेंड ए, यानी उभयलिंगी जीव है फ्रेंड जो केंचुआ है, यानी ये नंबर हो जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट नंबर प्रश्न में देखते हैं। देख सकते हैं फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न में है कि मेंडल ने अपने प्रयोग के लिए किस पौधे को चुना। देख सकते हैं फ्रेंड, यह पाँच साल पूछा गया लगातार प्रश्न है। मेंडल ने अपने प्रयोग के लिए किस पौधे को चुना। ए में है देखिए फ्रेंड 2013 में पूछा है, 15 में, 19 में या 20 में, सेकंड शिफ्ट में यह प्रश्न पूछा है फ्रेंड। तो मेंडल ने अपना प्रयोग किस पौधा को चुना है? ए में है फ्रेंड आम, बी में है गुलाब और सी में है फ्रेंड देख सकते हैं सी में है गेहूं, डी में है मटर। तो देख सकते हैं मेंडल ने किस पौधे को चुना था फ्रेंड, डी हो जाएगा, यानी मटर के पौधे को चुना था। तो चलिए नेक्स्ट नंबर प्रश्न देखते हैं। देख सकते हैं फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न कि निम्न में से कौन एक अवशोषी अंग है। यह प्रश्न 2019 में पूछ चुका है फ्रेंड। तो निम्न में से कौन एक अवशोषी अंग है? ए रीढ़ की हड्डी, बी अंगूठा, सी कान या डी में हो जाएगा फ्रेंड अपेंडिक्स। तो इसका आंसर में हो जाएगा फ्रेंड डी, यानी अपेंडिक्स है जो शरीर का अवशोषण अंग है। तो देख सकते हैं फ्रेंड अवशोषी अंग है अपेंडिक्स। तो चलिए नेक्स्ट नंबर प्रश्न में देखते हैं। देख सकते हैं फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न में है कि चिपको आंदोलन किससे संबंधित है? ए वन संरक्षण, बी मृदा संरक्षण, सी जल संरक्षण या डी में हो जाएगा फ्रेंड वृक्षारोपण। तो देख सकते हैं कि चिपको आंदोलन संबंधित है फ्रेंड, ए हो जाएगा यानी वन संरक्षण से संबंधित है। तो चलिए हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को दबाना ना भूले। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं नेक्स्ट नंबर प्रश्न।
देख सकते हैं फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न में है कि आधुनिक आवर्त सारणी, आवर्त नियम, सॉरी फ्रेंड, आधुनिक आवर्त नियम के अनुसार तत्वों का गुणधर्म निम्नलिखित में से किसके आवर्त फलन होते हैं? ए परमाणु द्रव्यमान के, बी परमाणु संख्या के, सी परमाणु आकार के, या फिर डी में हो जाएगा फ्रेंड घनत्व के। तो देख सकते हैं जो इसका आंसर में हो जाएगा फ्रेंड बी, यानी परमाणु संख्याओं के आधार पर आधुनिक आवर्त सारणी के नियम तत्वों का गुणधर्म किया गया है। तो चलिए नेक्स्ट नंबर प्रश्न में देखते हैं। देख सकते हैं फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न में है कि आधुनिक आवर्त सारणी की क्षैतिज कतार निम्नलिखित में से क्या कहलाती है? तो आधुनिक आवर्त सारणी के जो क्षैतिज कतार है फ्रेंड, जिसको क्या कहते हैं? तो ए में है फ्रेंड आवर्त, बी में है समूह या वर्ग, सी में है कोश और डी में है फ्रेंड इनमें से कोई नहीं। तो देख सकते हैं इसका जो आंसर में हो जाएगा फ्रेंड ए, यानी क्षैतिज कतार को आवर्त कहते हैं, यानी ए नंबर हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न देख सकते हैं फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न में है कि लोहे के फ्राइंग पैन के जंग से बचने के लिए निम्न में से कौन सी विधि उपयुक्त है? तो कौन सी विधि उपयुक्त है फ्रेंड? ए में है ग्रीज लगाकर, बी में है पेंट लगाकर, सी में है परत जिंक की परत चढ़ाकर, या फिर डी में है फ्रेंड इनमें से सभी। तो देख सकते हैं जो इसका आंसर में हो जाएगा डी होगा फ्रेंड। देख सकते हैं इसका आंसर में डी हो जाएगा कि यह ग्रीज लगाकर भी, पेंट चढ़ाकर भी और जिंक की परत चढ़ाकर भी, इनमें से सभी चढ़ाकर इसको सुरक्षित रख सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड हमारे चैनल dk Life study को एक बार सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को दबाना ना भूले, ताकि जो भी मैं टेंथ क्लास का लेटेस्ट अपडेट वीडियो बनाऊं आप तक पहुंचता रहे और आने वाले एग्जाम में आपको सहायता मिले। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं नेक्स्ट नंबर प्रश्न। निम्नलिखित में से किस धातु को चाकू से आसानी से काटा जा सकता है? यह 2014 और 2016 में दो साल लगातार पूछा हुआ प्रश्न है फ्रेंड कि किस धातु को चाकू से आसानी से काटा जा सकता है। ए एल, एन ए या सी में हो जाएगा फ्रेंड एम जी या डी में हो जाएगा सी यू। देख सकते हैं फ्रेंड इसका हिंदी हो जाएगा सबका। देख सकते हैं ए एल यानी एल्युमिनियम, बी में हो जाएगा फ्रेंड एन ए यानी सोडियम, सी में हो जाएगा एम जी यानी मैग्नीशियम, सी यू यानी कॉपर। तो जो इसका आंसर में हो जाएगा फ्रेंड वह बी हो जाएगा, यानी एन ए सोडियम को सरलतापूर्वक चाकू से काटा जा सकता है। तो चलिए फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न में देखते हैं। देख सकते हैं फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न में है कि जब किसी अभिक्रिया के समय किसी पदार्थ में ऑक्सीजन की वृद्धि होती है तो निम्नलिखित में से क्या कहा जाता है? तो क्या कहा जाता है फ्रेंड? ए उपचयन, बी अपचयन, या देख सकते हैं फ्रेंड अपचयन, सी में हो जाएगा संक्षारण या डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर में हो जाएगा फ्रेंड ए, यानी वृद्धि होती है फ्रेंड तो यह उपचयन कहलाती है। तो चलिए नेक्स्ट नंबर प्रश्न में देखते हैं। देख सकते हैं फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न में है कि अम्ल का पीएच मान होता है, तो ए में है फ्रेंड सात से कम, बी में है सात से अधिक, सी में है सात, डी में है चौदह। तो अम्ल का पीएच मान होता है फ्रेंड जो ए हो जाएगा, यानी सात से कम होता है। तो चलिए नेक्स्ट नंबर प्रश्न में देखते हैं। देख सकते हैं फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न में है कि धोने का सोडा आणविक सूत्र क्या है। धोने का सोडा, देख सकते हैं फ्रेंड तीन साल लगातार पूछा गया प्रश्न है कि धोने का सोडा का आणविक सूत्र क्या है। तो 2015 और 2017, 2019 लगातार तीन साल से पूछा गया प्रश्न है फ्रेंड। तो हमारे चैनल dk Life study को एक बार सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि जो भी मैं टेंथ क्लास का लेटेस्ट अपडेट वीडियो बनाऊं आप तक पहुंचता रहे और आने वाले एग्जाम में आपको सहायता मिले। तो चलिए फ्रेंड देख सकते हैं ए ऑप्शन में है N A two C O three या बी में है friend N A two C O three two H two O या सी में है friend N A two C O three दस एच टू ओ और डी में है फ्रेंड देख सकते हैं N A two C O three पाँच एच टू ओ। तो देख सकते हैं फ्रेंड, तो इसका आंसर में सी हो जाएगा, यानी धोने का सोडा का आणविक सूत्र सी हो जाएगा N A two C O three दस एच टू ओ। तो चलिए फ्रेंड हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न कि मधुमक्खी का डंक एक अम्ल छोड़ता है जिसके कारण दर्द एवं जलन का अनुभव होता है, वह कौन सा अम्ल है फ्रेंड? तो मधुमक्खी का डंक में कौन सा अम्ल पाया जाता है? ए मेथानिक अम्ल, बी इथेनॉइक अम्ल या सी सिड्रिक अम्ल या डी में हो जाएगा फ्रेंड ऑक्जेलिक अम्ल। तो देख सकते हैं जो इसका आंसर में हो जाएगा ए, यानी मेथेनॉइक अम्ल है फ्रेंड, जो मधुमक्खी के डंक में जो अम्ल है वह मेथेनॉइक अम्ल है। तो चलिए फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न देख सकते हैं फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न में है कि विद्युत प्रतिरोध का मात्रक 2012 में पूछा गया प्रश्न है फ्रेंड कि विद्युत प्रतिरोधकता का मात्रक, तो ए में हो जाएगा ओम, बी में हो जाएगा ओम प्रति मीटर, सी में वोल्ट प्रति मीटर या डी में ओम माइनस मीटर। तो इसका आंसर में हो जाएगा फ्रेंड प्रतिरोध का एसआई मात्रक होता है, विद्युत प्रतिरोध का एसआई मात्रक ए हो जाएगा, यानी ओम हो जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट नंबर प्रश्न में देखते हैं। देख सकते हैं फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न में है कि निम्नलिखित में से कौन विद्युत का सबसे अच्छा चालक है? तो निम्नलिखित में से कौन विद्युत का सबसे अच्छा चालक है? ए में है फ्रेंड चांदी, बी में है लोहा, सी में है नाइक्रोम या डी में है फ्रेंड रबर। तो देख सकते हैं विद्युत का सबसे अच्छा चालक है फ्रेंड जो चांदी में है, यानी ए नंबर हो जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट नंबर प्रश्न में देखते हैं। देख सकते हैं फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न में है कि विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव की खोज किसने किया था? तो विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव की खोज किसने किया था फ्रेंड? ए में है फराडे, बी में है ओस्टेड, सी में है एम्पियर और डी में है फ्रेंड बोर। तो देख सकते हैं जो इसका खोज किया था वह बी हो जाएगा, यानी विद्युत चुंबकीय प्रभाव की खोज फ्रेंड ओस्टेड ने किया था। तो चलिए नेक्स्ट नंबर प्रश्न में देखते हैं। नेक्स्ट नंबर प्रश्न में देख सकते हैं फ्रेंड विद्युत मोटर परिवर्तित करता है। देख सकते हैं फ्रेंड दो साल लगातार पूछा गया प्रश्न है सोलह और बीस में, और यह सेकंड शिफ्ट में पूछा था। दो विद्युत मोटर परिवर्तित करता है तो देख सकते हैं ए में यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, बी रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, सी विद्युत ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में, या फिर डी में हो जाएगा फ्रेंड विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में। तो देख सकते हैं इसका आंसर में डी हो जाएगा फ्रेंड, जो विद्युत मोटर परिवर्तित करता है तो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में, यानी डी नंबर हो जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट नंबर प्रश्न में देखते हैं। देख सकते हैं फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न में है कि निम्नलिखित में से कौन सबसे कम अभिक्रियाशील धातु है? तो कौन सबसे कम अभिक्रियाशील धातु है फ्रेंड? ए में हो जाएगा ए एल, बी में जेड एन, सी में एफ ई या डी में एम जी। तो देख सकते हैं इसका आंसर में हो जाएगा बी, यानी जेड एन जो सबसे कम अभिक्रियाशील धातु है। तो चलिए नेक्स्ट नंबर प्रश्न में देखते हैं। देख सकते हैं फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न में है कि कार्बन की परमाणु संख्या क्या है? तो कार्बन की परमाणु संख्या क्या है फ्रेंड? ए में है फ्रेंड सिक्स, बी में है आठ, सी में है नौ या डी में है ग्यारह। तो कार्बन की परमाणु संख्या है फ्रेंड जो ए हो जाएगा, यानी सिक्स होता है। नेक्स्ट नेक्स्ट नंबर प्रश्न में देख सकते हैं फ्रेंड कि असंतृप्त हाइड्रोकार्बन जिसमें कार्बन माइनस कार्बन परमाणु के बीच त्रिबंधन होते हैं वे क्या कहलाते हैं? तो कार्बन के बीच कार्बन के त्रिबंधन होते हैं उसे क्या कहते हैं? A alkane, B alkyne, C alkene या डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर में हो जाएगा फ्रेंड सी, यानी एल्कीन होती है। तो चलिए नेक्स्ट नंबर प्रश्न में देखते हैं। तो इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि जो भी मैं टेंथ क्लास का लेटेस्ट अपडेट वीडियो बनाऊं आप तक पहुंचता रहे और आने वाले एग्जाम में आपको सहायता मिले। तो चलिए फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न कि एथेनॉल के क्रियाशील मूलक का सूत्र क्या है? तो ए में हो जाएगा फ्रेंड ओ एच, बी में सी एच ओ और सी में सी डबल ओ एच और डी में हो जाएगा फ्रेंड सी ओ। तो एथेनॉल का जो क्रियाशील मूलक का सूत्र है फ्रेंड वह सी हो जाएगा सी डबल ओ एच, यानी सी हो जाएगा friend C double O H ethanol का सूत्र है। तो चलिए नेक्स्ट नंबर प्रश्न में देखते हैं फ्रेंड, नेक्स्ट नंबर प्रश्न में देखते हैं, देख सकते हैं फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न में कि किसे रासायनिक दूत कहा जाता है। बहुत ही V.V. I प्रश्न है फ्रेंड। तो फ्रेंड हमारे चैनल dk Life study को एक बार सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को दबाना ना भूले। तो किसे रासायनिक दूत कहा जाता है? ए उद्दीपक, बी पाचक रस, सी हार्मोन या डी आवेग। तो इसका जो आंसर में हो जाएगा फ्रेंड वह सी हो जाएगा, यानी किसे रासायनिक दूत कहते हैं? तो सी यानी हार्मोन को रासायनिक दूत कहते हैं। तो चलिए नेक्स्ट नंबर प्रश्न देख सकते हैं फ्रेंड, नेक्स्ट नंबर प्रश्न में है कि द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज नामक पुस्तक किसने लिखा? द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज नामक पुस्तक किसने लिखा था? तो ए में हो जाएगा फ्रेंड डार्विन, बी में लामार्क, सी में ओपैरिन और डी में हो जाएगा फ्रेंड वाइसमान। तो जो इसका आंसर में हो जाएगा फ्रेंड वह ए हो जाएगा, यानी यह पुस्तक फ्रेंड डार्विन के द्वारा लिखा गया द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज नामक पुस्तक डार्विन ने लिखा है। तो चलिए नेक्स्ट नंबर प्रश्न में देखते हैं। देख सकते हैं फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न में है कि निम्नलिखित में से किस माध्यम में प्रकाश की चाल सबसे अधिक होता है? तो किस माध्यम में प्रकाश की चाल सबसे अधिक होता है फ्रेंड? ए कांच, बी पानी, सी लोहा और डी में हो जाएगा फ्रेंड निवारत। तो किसका में प्रकाश की चाल अधिक होती है? तो डी यानी निवारत में है जो फ्रेंड जो प्रकाश की चाल अधिक होती है। तो चलिए नेक्स्ट नंबर प्रश्न, तो चलिए फ्रेंड देखते हैं नेक्स्ट नंबर प्रश्न। देख सकते हैं फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न में है कि विभवांतर का एसआई मात्रक होता है। तो विभवांतर का एसआई मात्रक क्या होता है फ्रेंड? ए में है कुलाम, बी में है वोल्ट, सी में है एम्पियर, डी में है ओम। तो विभवांतर का मात्रक होता है फ्रेंड बी यानी वोल्ट होता है। तो चलिए नेक्स्ट नंबर प्रश्न में देखते हैं। देख सकते हैं फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न में है कि पौधे में जनन अंग कहाँ पाए जाते हैं? तो पौधे में जनन अंग कहाँ पाए जाते हैं फ्रेंड? ए तना में, बी जड़ में, सी पुष्प में, डी फल में। तो पौधे में जनन अंग कहाँ पाए जाते हैं फ्रेंड? तो इसका आंसर में सी हो जाएगा, यानी पुष्प में पाए जाते हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट नंबर प्रश्न में देख सकते हैं फ्रेंड कि मेंडल ने अपने अनुवंशिकी प्रयोग हेतु किस पौधे का उपयोग किया? ए नीम, बी गुलाब, सी मटर और डी में हो जाएगा फ्रेंड गुलदाउदी। तो इसका जो आंसर में हो जाएगा फ्रेंड सी, यानी मेंडल ने है जो मटर के पौधे पर प्रयोग किया था। तो चलिए नेक्स्ट नंबर प्रश्न में देखते हैं। देख सकते हैं फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न में है कि पारिस्थितिक तंत्र पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह किस दिशा में होता है? ए एक दिशीय, बी द्विदिशीय, सी बहुदिशीय या डी में हो जाएगा फ्रेंड किसी भी दिशा में नहीं। तो जो इसका आंसर में हो जाएगा डी, यानी किसी भी दिशा में नहीं होता है। तो चलिए फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न देख सकते हैं फ्रेंड। नेक्स्ट नंबर प्रश्न में है कि ओजोन परत पाया जाता है। तो ओजोन परत कहाँ पाया जाता है फ्रेंड? ए वायुमंडल के निचली सतह में, बी वायुमंडल के ऊपरी सतह में, सी वायुमंडल के मध्य सतह में या डी इनमें से कोई नहीं में। तो इसका जो आंसर में हो जाएगा फ्रेंड बी, यानी ओजोन परत पाया जाता है फ्रेंड वायुमंडल के ऊपरी सतह में। तो चलिए हमारे वीडियो को लाइक कर दे और हमारे चैनल dk life study को एक बार सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को दबाना ना भूले। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं नेक्स्ट नंबर प्रश्न। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं नेक्स्ट नंबर प्रश्न। देख सकते हैं फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न में है कि निम्नलिखित में किस धातु से सोलर सेल बना होता है? तो ए में है फ्रेंड जस्ता, बी में है सोना, सी में है पेल्टियम, डी में है सिलिकॉन। तो किस धातु से सोलर बना होता है फ्रेंड? तो इसका आंसर में डी हो जाएगा, यानी सिलिकॉन से सोलर बना हुआ है। तो चलिए फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न देख सकते हैं फ्रेंड। नेक्स्ट नंबर प्रश्न में है कि निम्नलिखित में से कौन लवण है? तो देख सकते हैं फ्रेंड ए में है एच सी एल, बी में है एन ए ओ एच, सी में है के टू एस ओ फोर या डी में है friend N H four O H. तो इसका जो आंसर में हो जाएगा फ्रेंड सी, यानी के टू एस ओ फोर यानी पोटेशियम सल्फाइट। तो तो चलिए फ्रेंड देखते हैं, देख सकते हैं फ्रेंड कि के टू एस ओ फोर हो जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट नंबर प्रश्न देख सकते हैं फ्रेंड, नेक्स्ट नंबर प्रश्न में कि निम्नलिखित में से सबसे भारी धातु कौन है? तो निम्नलिखित में से सबसे भारी धातु कौन है फ्रेंड? ए में है लिथियम, बी में है यूरेनियम, सी में है सीजियम और डी में है फ्रेंड देख सकते हैं डी में है आयरन। तो देख सकते हैं इसका जो आंसर में हो जाएगा ए, यानी सबसे भारी धातु है फ्रेंड जो लिथियम होता है। नेक्स्ट, नेक्स्ट नंबर प्रश्न में है फ्रेंड, देख सकते हैं कि इथेन के एक अणु में कितने सहसंयोजक बंधन हैं? तो इथेन के एक अणु में कितने सहसंयोजक बंधन है फ्रेंड? ए में है दो, बी में है चार, सी में है छः या डी में है फ्रेंड सात। तो जो इसका आंसर में हो जाएगा वह डी, यानी इथेन के एक अणु में सात सहसंयोजक बंधन है। तो चलिए फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न देख सकते हैं फ्रेंड, नेक्स्ट नंबर प्रश्न में है कि आवर्त सारणी के प्रथम वर्ग के सदस्य हैं। तो आवर्त सारणी में प्रथम वर्ग के सदस्य होते हैं, कैसा होता है फ्रेंड? ए अम्लीय धातु, बी अक्रिय गैस, सी क्षार धातु या डी में है फ्रेंड मिश्र धातु। तो जो इसका आंसर में हो जाएगा फ्रेंड वह सी हो जाएगा, यानी आवर्त सारणी के जो प्रथम वर्ग के सदस्य हैं वह क्षार धातु है। तो चलिए नेक्स्ट नंबर प्रश्न देख सकते हैं फ्रेंड, नेक्स्ट नंबर प्रश्न में है कि निम्नलिखित में से कौन प्राकृतिक संसाधन नहीं है? तो निम्नलिखित में से कौन प्राकृतिक संसाधन नहीं है फ्रेंड? ए जल, बी सॉरी फ्रेंड ए वायु, बी जल, सी मिट्टी, डी जीवधारी। तो इसका जो आंसर में हो जाएगा फ्रेंड वह डी हो जाएगा, यानी जीवधारी प्राकृतिक संसाधन नहीं है। नेक्स्ट, नेक्स्ट नंबर प्रश्न में देख सकते हैं फ्रेंड कि प्रकाश के परावर्तन के कितने नियम हैं? तो ए में हो जाएगा एक, बी में हो जाएगा दो, सी में हो जाएगा तीन, डी में हो जाएगा चार। तो प्रकाश के परावर्तन के फ्रेंड बी हो जाएगा, यानी दो नियम है। नेक्स्ट, नेक्स्ट में देख सकते हैं फ्रेंड कि तरंगदैर्घ्य को सामान्य व्यक्त किया जाता है। तो तरंगदैर्घ्य का सामान्यतः व्यक्त किया जाता है किससे? ए कैंडेला के रूप में, बी जूल के रूप में, सी एम्पियर के रूप में या डी एंगस्ट्रॉम के रूप में। तो देख सकते हैं इसका आंसर में हो जाएगा डी, यानी तरंगदैर्घ्य को व्यक्त किया जाता है फ्रेंड डी एंगस्ट्रॉम के रूप में। नेक्स्ट, नेक्स्ट नंबर प्रश्न में देख सकते हैं कि सभी जीव जंतुओं के लिए ऊर्जा का अंतिम स्रोत है तो क्या है? ए ग्रह, बी चंद्रमा, सी सूर्य, डी कोयला। तो सभी जीव जंतुओं के लिए ऊर्जा का अंतिम स्रोत है फ्रेंड जो सी हो जाएगा, यानी सूर्य है। तो चलिए नेक्स्ट नंबर प्रश्न में देखते हैं। देख सकते हैं फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न में है कि तिलचट्टा में कितने जोड़े श्वास रंध्र पाए जाते हैं? तो तिलचट्टा में कितने जोड़े सांस रंध्र पाए जाते हैं फ्रेंड? तो देख सकते हैं ए में दो, बी में है आठ, सी में है दस और डी में है छः। तो जो इसका आंसर में हो जाएगा फ्रेंड वह सी हो जाएगा, यानी दस जोड़े रंध्र पाए जाते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट नंबर प्रश्न में देख सकते हैं फ्रेंड कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है तो किसमें होती है फ्रेंड? ए कवकों में, बी जंतुओं में, सी हरे पौधे में और डी परजीवियों में। तो देख सकते हैं प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होता है सी, यानी हरे पौधे में होता है। तो चलिए नेक्स्ट नंबर प्रश्न, नेक्स्ट नंबर प्रश्न में देख सकते हैं फ्रेंड कि फ्लोएम ऊतक द्वारा कार्बोहाइड्रेट का परिवहन होता है तो किसमें होता है फ्रेंड? तो ए ग्लूकोज के रूप में, बी प्रोटोज के रूप में, सी लैक्टोज के रूप में या डी अस्क्रोज के रूप, सुक्रोज के रूप में। तो जो इसका आंसर में हो जाएगा फ्रेंड ए, यानी ग्लूकोज के रूप में जो फ्लोएम ऊतक द्वारा कार्बोहाइड्रेट का परिवर्तन होता है। तो चलिए नेक्स्ट नंबर प्रश्न देख सकते हैं फ्रेंड। नेक्स्ट नंबर प्रश्न में है कि पौधे में गैसों का आदान प्रदान किसके द्वारा होता है? तो पौधों में गैसों का आदान प्रदान किसके द्वारा होता है फ्रेंड? तो फ्रेंड हो जाएगा इसका ए, ए में देख सकते हैं फ्रेंड रंध्र द्वारा, बी जड़ द्वारा, सी तना द्वारा या डी टहनी द्वारा। तो देख सकते हैं जो इसका आंसर में हो जाएगा ए, यानी पौधे में गैसों का आदान प्रदान रंध्र द्वारा होता है, यानी ए नंबर हो जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट नंबर प्रश्न में देखते हैं। देख सकते हैं फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न में है कि निम्न में से सबसे तेज हृदय धड़कन किसका होता है? ए हवेल, बी चूहा, सी हाथी, डी आदमी। तो जो इसका आंसर में हो जाएगा फ्रेंड बी, यानी चूहा का धड़कन है जो सबसे अधिक तेज होता है। तो चलिए फ्रेंड हमारे वीडियो को लाइक कर दे और हमारे चैनल dk Life study को एक बार सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को दबाना ना भूले, ताकि जो भी मैं टेंथ क्लास का लेटेस्ट अपडेट वीडियो बनाऊं आप तक पहुंचता रहे और आने वाले एग्जाम में आपको सहायता मिले। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं नेक्स्ट नंबर प्रश्न।
देख सकते हैं फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न की सजीव जीवधारियों द्वारा किस प्रकार की नाइट्रोजी पदार्थ कचरा का उत्सर्जन होता है? तो जो इसका आंसर में हो जाएगा फ्रेंड देख सकते हैं ए में दिया हुआ है अमोनिया, बी में यूरिक अम्ल, सी में यूरिया और डी में हो जाएगा इनमें से सभी। तो इसका आंसर में हो जाएगा डी, यानी इनमें से सभी उत्सर्जित कचरा है। तो देख सकते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट नंबर प्रश्न में देख सकते हैं फ्रेंड कि तंत्रिका तंत्र की रचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई को क्या कहते हैं? ए में है नेफ्रॉन, बी में है न्यूरॉन, सी में है सेरिब्रम और डी में है फ्रेंड इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो आंसर में हो जाएगा फ्रेंड बी, यानी बी तंत्रिका तंत्र की कोशिका रचनात्मक क्रियात्मक इकाई को फ्रेंड न्यूरॉन कहते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट नंबर प्रश्न में देख सकते हैं फ्रेंड कि किनकी उपस्थिति के कारण पौधा का रंग हरा होता है? A chlorophyll, B leucoplast, C phytochrome या डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो आंसर में हो जाएगा फ्रेंड वह ए हो जाएगा, यानी क्लोरोफिल के कारण पौधे का रंग हरा होता है। नेक्स्ट नेक्स्ट नंबर प्रश्न में देख सकते हैं फ्रेंड कि पौधे में उत्सर्जित पदार्थ हैं, तो पौधे में उत्सर्जित पदार्थ है फ्रेंड ए में है गेंद, बी में है टैनिन, सी में है रेजिन और डी में है फ्रेंड इनमें से सभी। तो जो इसका आंसर में हो जाएगा फ्रेंड वह डी, यानी पौधे में जो उत्सर्जित पदार्थ हैं वह गोंद, टेनिन, रेजिन इनमें से सभी, यानी डी नंबर हो जाएगा। तो चलिए हमारे वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न कि टिहरी बांध का निर्माण किस प्रदेश में किया गया है? A Uttar Pradesh, B Uttarakhand, C Rajasthan और डी में है फ्रेंड मध्य प्रदेश। तो टिहरी बांध कहाँ बनाया गया था फ्रेंड? तो इसका आंसर में हो जाएगा बी, यानी टिहरी बांध का निर्माण उत्तराखंड प्रदेश में किया गया है। तो चलिए हमारे वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल dk life study को एक बार सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि जो भी मैं टेंथ क्लास का लेटेस्ट अपडेट वीडियो बनाऊं आप तक पहुंचता रहे और आने वाले एग्जाम में आपको सहायता मिले। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं नेक्स्ट नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में से किसका कारण अम्ल वर्षा होती है? तो किसका कारण होती है friend? A C O two, B S O two, C O, C में है फ्रेंड सी ओ और डी में है सी एल टू। तो किसका कारण अम्ल वर्षा होता है फ्रेंड? बी, यानी एस ओ टू, यानी सल्फर डाइऑक्साइड के कारण अम्ल वर्षा होती है। नेक्स्ट नेक्स्ट नंबर प्रश्न में देख सकते हैं फ्रेंड, स्विच लगाए जाते हैं, स्विच लगाए जाते हैं किस तार में स्विच लगाए जाते हैं फ्रेंड? ए ठंडे तार में, बी गर्म तार में, सी भूयोजित तार में या डी इनमें से सभी तार में। तो देख सकते हैं जो इसका आंसर में हो जाएगा बी, यानी स्विच को फ्रेंड गर्म तार में लगाया जाता है, तो बी नंबर हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न देख सकते हैं फ्रेंड, नेक्स्ट नंबर प्रश्न में है कि निम्न में से कौन अनवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत नहीं है? तो कौन अनवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत नहीं है फ्रेंड? ए पेट्रोलियम, बी कोयला और सी में हो जाएगा वायु गैस, डी में प्राकृतिक गैस। तो जो इसका आंसर में हो जाएगा फ्रेंड डी, यानी देख सकते हैं कि निम्न में कौन अनवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत नहीं है, तो इसका आंसर में हो जाएगा डी, यानी प्राकृतिक गैस है जो ऊर्जा का स्रोत नहीं है। नेक्स्ट नेक्स्ट नंबर प्रश्न में देख सकते हैं फ्रेंड, मनुष्य में वृक्क निम्न में से किससे संबंधित है? देख सकते हैं फ्रेंड, यह 2014 में पूछा गया प्रश्न है कि मनुष्य में वृक्क निम्न में से किससे संबंधित है? ए पोषण, बी श्वसन, सी परिवहन, डी उत्सर्जन। तो जो इसका आंसर में हो जाएगा फ्रेंड वह डी हो जाएगा, यानी वृक्क उत्सर्जन से संबंधित है। तो चलिए फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न देख सकते हैं फ्रेंड, नेक्स्ट नंबर प्रश्न में है कि हाइड्रा में क्या पाया जाता है? तो हाइड्रा में क्या पाया जाता है फ्रेंड? ए मस्तिष्क, बी तंत्रिका, सी मुख और डी स्प्रंजक। तो जो हाइड्रा में पाया जाता है फ्रेंड वह डी हो जाएगा, यानी स्प्रंजक है जो हाइड्रा में पाया जाता है। नेक्स्ट नेक्स्ट नंबर प्रश्न में देख सकते हैं फ्रेंड कि एमीटर निम से निम्नलिखित में किससे मापा जाता है? तो एमीटर को निम्नलिखित में किससे नापा जाता है फ्रेंड? ए धारा, बी आवेश, सी विभव या फिर डी में हो जाएगा फ्रेंड, या फिर डी में विद्युत शक्ति। तो ये मीटर से फ्रेंड है जो ए हो जाएगा, यानी धारा को एमीटर से नापा जाता है। तो चलिए हमारे वीडियो को लाइक कर दे और हमारे चैनल dk Life study को एक बार सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को दबाना ना भूले। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं नेक्स्ट नंबर प्रश्न कि वह उपकरण जो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है क्या कहलाता है फ्रेंड? देख सकते हैं तीन साल लगातार पूछा गया है, सोलह और बीस में फर्स्ट शिफ्ट में पूछा गया था कि वह उपकरण जो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है क्या कहलाता है फ्रेंड? ए जनरेटर, बी विद्युत मोटर, सी जनरेटर और विद्युत मोटर दोनों, या डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो आंसर में हो जाएगा फ्रेंड वह बी हो जाएगा, यानी जो यांत्रिक से विद्युत में परिवर्तन करता है उसे विद्युत। देख सकते हैं फ्रेंड इसका जो आंसर में हो जाएगा मिस्टेक हो गया फ्रेंड, जो इसका आंसर में हो जाएगा देख सकते हैं वह उपकरण जो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है क्या कहलाता है? तो विद्युत को यांत्रिक में बदलता है फ्रेंड, जिसको विद्युत मोटर कहते हैं, यानी बी नंबर हो जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट नंबर प्रश्न, नेक्स्ट नंबर प्रश्न में देख सकते हैं फ्रेंड दर्पण सूत्र। दर्पण सूत्र क्या है फ्रेंड? तो दर्पण सूत्र हो जाएगा, देख सकते हैं ये में दिया हुआ वन बटा भी वन बटा यू बराबर वन बटा एफ, और बी में दिया हुआ वन बटा भी माइनस वन बटा यू बराबर वन बटा एफ, और सी में वन बटे एफ वन बटे यू बराबर वन बटे भी, और डी में दिया हुआ है फ्रेंड वन बटे एफ और वन बटे यू बराबर वन बटे यू. तो देख सकते हैं जो इसका आंसर में ए हो जाएगा, ए में हो जाएगा फ्रेंड कि वन बटा भी प्लस छोड़ दिया है फ्रेंड, यहाँ पर छूट गया है, वन बटे यू बराबर वन बटे एफ हो जाएगा दर्पण सूत्र। तो चलिए फ्रेंड ये एफ हो जाएगा। चलिए हमारे वीडियो को लाइक कर दे, यानी ए नंबर हो जाएगा। तो चलिए हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाना ना भूले। तो चलिए फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न देख सकते हैं फ्रेंड, नेक्स्ट नंबर प्रश्न में कि निकट दृष्टि दोष को निम्नलिखित में से किस लेंस के द्वारा हटाया जाता है? यह दो साल पूछा है फ्रेंड, 2011 2014 में लगातार पूछा गया प्रश्न है कि निकट दृष्टि दोष को किस लेंस द्वारा हटाया जाता है? ए उत्तल लेंस, बी अवतल लेंस, और सी में है फ्रेंड बाइफोकल लेंस, और डी में है देख सकते हैं बेलनाकार लेंस। तो इसका आंसर में हो जाएगा फ्रेंड बी, यानी निकट दृष्टि दोष को अवतल लेंस द्वारा हटाया जाता है। नेक्स्ट नेक्स्ट नंबर प्रश्न में देख सकते हैं फ्रेंड कि निकट दृष्टि दोष को निम्नलिखित में से किस लेंस के द्वारा हटाया जाता है फ्रेंड? वही क्वेश्चन है 2011 में फ्रेंड पूछा गया है। तो देख सकते हैं किस लेंस द्वारा हटाया गया है। तो देख सकते हैं सीधी रेखा में, बी तिरछी रेखा में, डी दिशा इनमें से कोई नहीं। तो देख सकते हैं फ्रेंड यहाँ पर ऑप्शन मिस्टेक हो गया है। निकट दृष्टि दोष को किस लेंस के द्वारा हटाया गया है फ्रेंड? तो यह फ्रेंड हो जाएगा, यह अवतल लेंस द्वारा हटाया गया है, अवतल लेंस द्वारा हटाया गया है। आप लोग याद रखिएगा अवतल लेंस द्वारा, यहाँ पर मिस्टेक हो गया फ्रेंड, ऑप्शन गलत छप गया है, यह अवतल लेंस द्वारा हटाया जाता है। नेक्स्ट नेक्स्ट नंबर प्रश्न में देख सकते हैं फ्रेंड, निम्नलिखित में से कौन लेंस की क्षमता का मात्रक है? तो A joule, B watt, C dioptre, D erg. तो लेंस की क्षमता का ऐसा ही मात्रक हो जाएगा फ्रेंड सी, यानी डायोप्टर। नेक्स्ट नेक्स्ट नंबर प्रश्न में देख सकते हैं फ्रेंड कि किस रंग का विचलन न्यूनतम है? किस रंग का विचलन न्यूनतम है फ्रेंड? ए लाल, बी पीला, सी नीला, डी बैगनी। तो जो इसका आंसर में हो जाएगा फ्रेंड वह ए हो जाएगा, यानी लाल रंग का जो विचलन है वह न्यूनतम होता है।
नेक्स्ट नेक्स्ट नंबर प्रश्न में देख सकते हैं फ्रेंड कि बैटरी से किस प्रकार की धारा प्राप्त होती है। तो बैटरी से किस प्रकार की धारा प्राप्त होती है फ्रेंड? ए परावर्तित धारा, बी दृष्टि धारा, सी ए और बी दोनों, या डी हो जाएगा फ्रेंड इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो आंसर में हो जाएगा वह बी हो जाएगा, यानी बैटरी से फ्रेंड दृष्टि धारा प्रवाहित होती है। नेक्स्ट नेक्स्ट नंबर प्रश्न में देख सकते हैं फ्रेंड कि समीकरण H two H two O plus O two और टू एच टू ओ है एक क्या है फ्रेंड? ए संयोजन अभिक्रिया, बी वियोजन अभिक्रिया, सी अवक्षेपण अभिक्रिया और डी उदासीनीकरण अभिक्रिया। जो इसका आंसर में हो जाएगा फ्रेंड ए, यानी यह हो जाएगा फ्रेंड संयोजन अभिक्रिया है। तो चलिए नेक्स्ट नंबर प्रश्न में देखते हैं। देख सकते हैं फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न में है कि ग्लूकोज का रासायनिक सूत्र निम्नलिखित में से कौन है? तो देख सकते हैं ए में है C two H five O H और बी में है C six H six O six और सी में है सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स और डी में है friend C six H six. तो जो इसका आंसर में हो जाएगा सी, यानी ग्लूकोज का सूत्र हो जाएगा फ्रेंड सी सिक्स एच बारह O six. Next next number प्रश्न में देख सकते हैं फ्रेंड सोडियम की परमाणु संख्या क्या है? ए में दिया हुआ ग्यारह, बी में चौदह, सी में सत्रह और डी में दिया हुआ है बीस। तो सोडियम की परमाणु संख्या फ्रेंड जो ए हो जाएगा यानी ग्यारह होता है। नेक्स्ट नेक्स्ट नंबर प्रश्न में देख सकते हैं फ्रेंड कि अमीबा में अधिकांश पोषण कैसे होता है? ए शाकाहारी, बी अंतग्रहण, सी सर्वाहारी और डी स्वपोषी। तो जो अमीबा में जो पोषण ग्रहण होता है फ्रेंड वह बी हो जाएगा, यानी अंतग्रहण पोषण होता है अमीबा में। नेक्स्ट नेक्स्ट नंबर प्रश्न में देख सकते हैं फ्रेंड कि रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ को क्या कहा जाता है? तो रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ को क्या कहा जाता है? ए अभिकारक, बी उत्पादन, सी अभिकारक एवं उत्पादन दोनों और डी में हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। तो जो इसका आंसर में हो जाएगा फ्रेंड वह ए हो जाएगा, यानी रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ को अभिकारक कहते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट नंबर प्रश्न में देख सकते हैं फ्रेंड कि टूथपेस्ट कैसा होता है? ए अम्लीय, बी क्षारीय, सी उदासीन, डी इनमें से सभी। तो जो टूथपेस्ट होता है फ्रेंड वह बी यानी क्षारीय होता है टूथपेस्ट, आप लोग याद रखिएगा। तो चलिए फ्रेंड हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि जो भी मैं टेंथ क्लास का लेटेस्ट अपडेट वीडियो बनाऊं आप तक पहुंचता रहे और आने वाले एग्जाम में आपको सहायता मिले। तो देख सकते हैं फ्रेंड टूथपेस्ट कैसा होता है, क्षारीय होता है। तो चलिए नेक्स्ट नंबर प्रश्न देख सकते हैं फ्रेंड नेक्स्ट नंबर प्रश्न में है कि निम्नलिखित में से कौन विद्युत का सुचालक है? A sulphur, B chlorine, C graphite, D iodine. तो विद्युत का सुचालक होता है फ्रेंड सी यानी ग्रेफाइट हो जाएगा जो विद्युत का सुचालक होता है। नेक्स्ट नेक्स्ट नंबर प्रश्न में देख सकते हैं फ्रेंड कि निम्नलिखित में से कौन कार्बोक्सिलिक समूह है? तो कौन है फ्रेंड कार्बोक्सिलिक समूह? A C H O, B C O और C C double O H या डी ओ। तो जो इसका आंसर में हो जाएगा फ्रेंड वह बी हो जाएगा, यानी सी ओ यानी कार्बोक्सिलिक अम्ल। नेक्स्ट नेक्स्ट नंबर प्रश्न में देख सकते हैं फ्रेंड, देख सकते हैं फ्रेंड यही लास्ट प्रश्न था फ्रेंड कि कार्बोक्सिलिक अम्ल का समूह कौन है फ्रेंड? तो सी ओ हो जाएगा जो कार्बोनिक सिक कार्बोक्सिलिक अम्ल का है। तो चलिए फ्रेंड आज के लिए इतना ही फ्रेंड। हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को दबाना न भूले ताकि जो भी मैं टेंथ क्लास का लेटेस्ट अपडेट वीडियो बनाऊं आप तक पहुंचता रहे और आने वाले एग्जाम में आपको सहायता मिले। तो चलिए फ्रेंड आज के लिए इतना ही। हमारे वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूले। तो तब तक के लिए टेक केयर, बाय।
सब्सक्राइब करें हमारे चैनल dk Life studay को और बेल आइकन दबाना न भूलें।